खेलते वक्त जैसे ही बादल की गलत सुनाई दे एक रूसरे से दूरी बनाते हुए ऐसे हाथ कान पर रखना है और पेरों को यू मिलाते हुए उकडू पेंट जाना है ताकि तेजवाद से कान बच सके और जमें पर ऐसे बैठने से बिजली गिरने का घद्रा कम हो सके ए बाओ जी बागवा यह बच्चे हमारी नकल काहे कर रहे हैं यह नकल नहीं है बिजली जब बहुत करीब होती है तो यह उससे बचने का तरीका है अब तुम सर मत खाओ दर्वे के तरह भागो जब भी बादल की गरच सुनाई दे और आसपास कोई मजबूत छत वाली जगह न दिखाई दे तो तुरंत कान पर हाथ रख कर और एडियों को जोड कर बैठ जाएं और ध्यान रखें एडियां जुड़ी हुई हों बिजली का खत्रा उंचे पेड बिजली के खंबों तार और पानी में ज्यादा होता है इसलिए इन सबसे दूर रहें तैयारी में ही समझदारी राख कर दोड़ी है